Hello dear friends, welcome back. तो डियर फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे TPHA test के बारे में। एक वीडियो मैंने पहले भी बनाई थी TPHA test की रिपोर्ट के बारे में, कैसी रिपोर्ट होती है उसके बारे में। तो काफ़ी लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, काफ़ी कन्फ्यूजन है TPHA test के बारे में, ठीक है। तो हम पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में। आप सभी रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है, पूरा देखिएगा, पूरा समझिएगा, पूरी जानकारी दूंगा इस वीडियो में। TPHA test kya hota hai, क्यों करवाते हैं और क्या इसका ट्रीटमेंट होता है और कैसे हम इसको Negative कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, सब कुछ आपको बताऊंगा इस वीडियो में। बस आपसे रिक्वेस्ट इतनी है कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं TPHA kya hota hai. देखिए, TPHA होता है कि एंटीबॉडी टेस्ट होता है, ब्लड का टेस्ट होता है, एंटीबॉडी टेस्ट होता है। TPHA हम जरूरत कब पड़ती है, जब भी हमारी बॉडी में कभी सिम्टम्स लगते हैं हमें syphilis के, तो हमें डॉक्टर एडवाइस करते हैं आप TPHA test करवाइए। तो सिफि-, syphilis के बारे में मैंने एक वीडियो पहले बना चुका हूँ कि syphilis kya hota hai, क्या सिम्टम्स होते हैं और क्या उसका ट्रीटमेंट होता है। इस वीडियो में हम सिर्फ TPHA test के बारे में जानेंगे। तो syphilis के जब डॉक्टर हमें सिम्टम्स लगते हैं तो एडवाइस करते हैं RPR test. RPR test अगर हमारा पॉजिटिव आ जाता है या Negative आ जाता है, ठीक है, पॉजिटिव आता है तब भी डॉक्टर हमें TPHA के लिए बोलेंगे, अगर Negative आता है तब भी हमें TPHA के लिए बोलते हैं। तो Negative आ जाता है तो डॉक्टर को सिम्टम्स लगते हैं, भाई इसको पेशेंट को syphilis हो सकती है, इसको सिम्टम्स लग रहे हैं पर टेस्ट Negative आ रहा है, तो डॉक्टर TPHA test बोलते हैं। TPHA का एंटीबॉडी टेस्ट होता है, इसे ब्लड से किया जाता है, इसमें ब्लड का सैंपल लिया जाता है एक सीरम वायल में, जिसको हम एस एस टी बोल सकते हैं, रेड टॉप बोल सकते हैं, प्लेन वायल्स होते हैं, उसमें हम इसका सैंपल लेते हैं। TPHA treponema pallidum haemagglutination test होता है, जिसको एंटीबॉडी टेस्ट बोलते हैं। इस टेस्ट की ज़रूरत हमें इसलिए पड़ती है कि हमें कंफर्म कर सकते हैं कि हमें syphilis है या नहीं है। अगर टेस्ट हमारा पॉजिटिव आ जाता है तो डॉक्टर हमारा syphilis का ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देते हैं। अगर Negative आ जाता है और आरपीआर आपका पॉजिटिव है तब भी डॉक्टर ये कहते हैं syphilis का ट्रीटमेंट तो आपको चलेगा। तो इसलिए TPHA एक कन्फर्मेटरी टेस्ट होता है syphilis disease के लिए, ठीक है। अगर आपका आरपीआर पॉजिटिव आया है तो आपको TPHA test करवाना है। उसमें ये देखा जाता है कि आपके शरीर में syphilis के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनी है कि नहीं बनी है, ठीक है। तो अक्सर कमेंट्स आते लोगों के जी हमारा TPHA Positive आ रहा है और आरपीआर Negative है, या आरपीआर पॉजिटिव आ रहा है TPHA Negative है। देखिए दोनों चीज़ें हो सकती हैं। Syphilis का जब इन्फेक्शन होता है किसी पेशेंट को या syphilis बीमारी से एक्सपोजर होता है तो आपके शरीर में सबसे पहले आरपीआर टेस्ट करवाते हैं या फिर VDRL test करवाते हैं, ये स्क्रीनिंग टेस्ट होते हैं, ठीक है। ये टेस्ट आप करवाते हैं, ये जैसे आपके Negative आ जाए या पॉजिटिव आ जाए आपको कंफर्म हो जाता है डॉक्टर को, हाँ जी इसको syphilis है। कई बार किस कंडीशन ऐसी भी होती है कि पेशेंट को सिम्टम्स लगते हैं बट आरपीआर Negative आ जाता है, तो डॉक्टर आपको कहता है भाई आप TPHA करवाइए। TPHA confirm test होता है, आपको बार बार बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो TPHA जैसे आप करवाओगे तो उसमें आपको कभी भी इन्फेक्शन से एक्सपोजर हुआ हो, ठीक है, साल दो साल पहले, तीन साल साल पहले, तो उसके अगेंस्ट आपके शरीर में एंटीबॉडी बन जाती है। जो बैक्टीरिया होता है ना ट्रेपोनेमा, उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाती है। तो वो एंटीबॉडी बनती है तो आपके रिपोर्ट में आएगा पॉजिटिव या वीकली पॉजिटिव आ जाता है, ठीक है। कुछ लैब्स रिपोर्ट देती है आपकी क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव में क्या आएगा आपकी रिपोर्ट पर, नेगेटिव, पॉजिटिव या वीक पॉजिटिव लिख के आ जाता है, ठीक है। एक होता है क्वांटिटेटिव रिपोर्ट। क्वांटिटेटिव रिपोर्ट होती है उसमें आपकी वैल्यू लिख के आती है, 2.5 है, लेस देन 1 है, 10 है या 200 है, 500 है, 1000 है, ठीक है। तो ये लेस देन जहाँ तक है इसकी वैल्यू लेस देन 1 होती है तो नेगेटिव माना जाता है। अगर पॉजिटिव होगा तो बहुत ज़्यादा वैल्यू आ जाती है, टाइटर में आती है वैल्यू, तो वो आपको पॉजिटिव होता है, ठीक है। ये एंटीबॉडी आपके शरीर में अगर एक बार बन जाती हैं तो आप उसके बाद इंजेक्शन लेते हैं, पेनिसिलिन के डॉक्टर आपको पेनिसिलिन इंजेक्शन देते हैं, ठीक है। एक बार में 2 इंजेक्शन लगते हैं पेनिसिलिन के, ठीक है। और आपको टाइटर के अकॉर्डिंग लगाए जाते हैं। जैसे आप आरपीआर का टाइटर करवाते हैं ना, उसमें आपका one is to four, one is to eight, one is to sixteen, one is to three twenty, ऐसे आपके टाइटर आते हैं। तो वो टाइटर के अकॉर्डिंग इंजेक्शन लगते हैं। बहुत ज़्यादा टाइटर होता है तो ज़्यादा इंजेक्शन लगेंगे, 4 भी लग सकते हैं, 6 भी लग सकते हैं, 8 भी लग सकते हैं, तो वो आपको उस हिसाब से लगाए जाते हैं। तो TPHA आपका जल्दी से नेगेटिव नहीं होता, इसीलिए आपको बताने की बात यह है कि TPHA negative होने में समय लगता है। आपके शरीर में एंटीबॉडी बन चुकी हैं, वो एंटीबॉडी नेगेटिव होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो आपको सिर्फ ये करना है कि आपको अपना इलाज कंप्लीट करना है। जो इंजेक्शन डॉक्टर दे रहे हैं आपको वो इंजेक्शन पूरे लगाने हैं, जो मेडिसिन होती है पूरी खानी है, उसके बाद आपको दवाई अपनी बंद कर देनी होती है, ठीक है। जैसे आप दवाई बंद कर दोगे कुछ टाइम बाद में धीरे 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 वो दवाई आपके शरीर में असर करते जाएंगी और आपको TPHA जो है वो नेगेटिव हो जाएगा, आपका आरपीआर नेगेटिव हो जाता है। सबसे पहले आपका आरपीआर नेगेटिव होगा, उसके बाद में आप कभी करवाओगे तो TPHA आपका वीक पॉजिटिव आ जाएगा, फिर धीरे धीरे नेगेटिव हो जाता है, ठीक है। अब तो ये टेस्ट जो ज़्यादातर जो होते हैं लोग बाग, जो भी पीपल्स होते हैं, जो लोग होते हैं, या तो विदेश जाते हैं तब करवाते हैं, पहली बार उन्हें पता चलता है, या फिर किसी को सिम्टम्स लगते हैं तब डॉक्टर करवाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें इसमें अक्सर ही होती है, लोगों को कन्फ्यूजन नहीं होना कि जी मेरा नेगेटिव नहीं हो रहा, भाई नेगेटिव होने में समय लगता है इसको TPHA को, ठीक है, एंटीबॉडी टेस्ट होता है। तो जब भी आप पहली बार कभी TPHA test करवाते हैं तो सबसे पहले आपको आरपीआर टेस्ट करवाना होता है syphilis के लिए, है VDRL test करवा सकते हैं, दोनों एक ही चीज़ होती है। उसके बाद में आपको TPHA test करवाना होता है और TPHA के बाद में एक टेस्ट और भी होता है, फ्लोरोसेंट ट्रेपोनोमल एंटीबॉडी टेस्ट होता है ये, ठीक है, TPHA ABS, ठीक है, ये टेस्ट होता है, ये भी आप कन्फर्मेटरी टेस्ट होता है, ये भी करवा सकते हैं। इससे ये पता चलेगा आपको कितना पुराना syphilis है, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं। इसमें इलाज के लिए आप किसी भी स्किन के डॉक्टर को दिखा सकते हैं, या फिर आप किसी फिजिशियन को दिखा सकते हैं, किसी भी होम्योपैथिक डॉक्टर को दिखा सकते हैं। आपके नज़दीक जो भी डॉक्टर हो आप उसी को दिखाएं, ताकि आपको जब कभी प्रॉब्लम्स हो तो आपको उसको दोबारा दिखा सकते हैं। क्योंकि इसमें पेनिसिलिन के इंजेक्शन लगाए जाते हैं और पेनिसिलिन के इंजेक्शन कई बार किसी किसी को एलर्जी भी हो जाती है, ठीक है। तो उस चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है। पहले एलर्जी टेस्ट करवाया जाता है, उसके बाद में आपको ये इंजेक्शन दिए जाते हैं। 2 इंजेक्शन एक साथ लगेंगे। और सबसे ज़रूरी बात यह होती है कि आपको कोर्स पूरा करना था। अगर आपका R P R one is to four positive आता है तो भी आपको इंजेक्शन लगाने हैं या फिर टेबलेट खानी होती है। डॉक्टर्स कई बार छोड़ देते हैं कि भाई फॉल्स पॉजिटिव हो सकता है, नहीं, आप उस टाइम इलाज करा लोगे तो आपका टाइटर अधिक नहीं आएगा, बढ़ेगा नहीं, बीमारी आपकी वहीं पर रुक जाएगी अगर आप बीच बीच में दवाई छोड़ते हैं तो दोबारा भी रिएक्टिव हो जाता है, ठीक है, दोबारा भी पॉजिटिव आने लगता है, ठीक है। तो इसलिए हमेशा पूरा कोर्स करना है, पूरी दवाई खानी है, पूरी इंजेक्शन लगवाने हैं। और TPHA नेगेटिव होने में समय लगता है, तो एक बार आप अपना दवाई इंजेक्शन ले लीजिए पूरा, उसके बाद धीरे धीरे उसको छोड़ दो, अपने आप नेगेटिव हो जाएगा, फिर आपको घबराने की ज़रूरत नहीं होती। ये चीज़ मैं बार बार लोगों को कहता हूँ भी आप TPHA नेगेटिव समय लगता है उसको नेगेटिव आने में, तो कमेंट्स करते हैं। तो सबसे ज़रूरी बस आपको यही है कि अपना कोर्स पूरा करना है, अपनी दवाई ये पूरी करनी है, उसके बाद आप उसको भूल जाइएगा, वो अपने आप नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। बस आपको चेक कैसे करना है, आपको टाई आरपीआर का टाइटर चेक करवाना है। आरपीआर का टाइटर जो होता है वो आपका घटना चाहिए। अगर आपका वन इंटू सिक्सटीन है तो तीन महीने में, छः महीने वन टू फोर पे आ जाए, वन टू टू पे आ जाए, ऐसे करके टाइटर चेक करवाते रहना समय समय पे, छः छः महीने में, तीन तीन महीने में, वो आपका ज़रूरी होता है, ठीक है। तो गाइस ये थी TPHA के बारे में। ट्रेपोनेमा पैलिडम हीमाग्लूटिनेशन टेस्ट होता है, ब्लड का टेस्ट होता है, ये आप कभी भी करवा सकते हैं। इसमें कोई फास्टिंग या किसी तरह कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है, एंटीबॉडी टेस्ट होता है, ठीक। दवाई पूरी खाइए तो नेगेटिव हो जाएगा, अगर दवाई पूरी नहीं खाएंगे तो नेगेटिव नहीं होगा, नेगेटिव होने में टाइम लगता है। तो ये टेस्ट syphilis के लिए किया जाता है, syphilis का कन्फर्मेटरी टेस्ट होता है, ठीक। ये जानकारी इस वीडियो में दी मैंने आपसे पूरी जानकारी। कोई भी मेडिसिन खाते हैं तो डॉक्टर की सलाह से ही खाएँ, डॉक्टर को दिखा कर खाएँ, अपनी मर्जी से कोई दवाई ना खाएँ, क्योंकि ये दवाइयाँ काफ़ी सेंसिटिव होती हैं, इनसे एलर्जी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं गाइस। तो ये वीडियो कैसे लगी, अगर आपके मन में कोई सवाल है किसी तरह का तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, लेकिन कमेंट पूरी वीडियो देखने के बाद ही कीजिएगा, ठीक है। कोई डाउट है किसी तरह का तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिएगा, और चैनल फर्स्ट टाइम आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा गाइस। इस तरह की वीडियो आपको चैनल पर मिलती रहती है गाइस। Thank you.